दोस्तों चलिए आज के क्लास के सुराज करते हैं आज हम लोग देखें एबेसोड पोर और यह रिवीजन स्रीज है किसकी इनवार्मेंट और इकोलोजी की और जिसको हम UPSC के प्रिलिम्स को टार्गेट कर रहे हैं और जान रखेगा आज से हमने नए पैटर्न पे जो भी कु पुछे जा रहे हैं वह आप संदिये हैं ताकि आपको आज़त पढ़ जाएगी कुशन कैसे पुछे जाते हैं और इसके लावाँ बात करें तो UPSC की पीटी के कट आफ आ गई है तो आप देख रहे हैं कि प्रस्न में से इस बार जनरल की जो कट आफ गई है लगबग 38 कु कुशन आप देख सकते हैं OBC की लगबग इतने ही मान सकते हैं AWS की 35 कुश्चन और SC की जो गई है तीस और 1st की देखेंगे 24 कुश्चन गई है यानि आप देखेंगे तो 100 कुश्चन में आपको इसमें 38 और जनरल OBC में AWS में 35 इतने कुश्चन आपको सभी करने है लोविश कट आफ गई है अब तक UPSC के एतियास में ठीक है यानि 200 में से आपको सिप और सिप इसमें 76 के लगबग देख सकते हैं नंबर लाने थे अला कि जरूर नहीं अगली बार भी कट आफ ऐसी जाए इसलिए जो ट्रजिशनल किताबे पढ़ने से आपका हो जाएगा बहुत सारी चीजों के बारे में समय के साथ आपको समझ में आएगी और एक बार फिर से कहते हैं कि आप लोग PYQ जरूर से जरूर देखिएगा इससे आपको ये पता चलेगा अगर आप कोई करेंट अफेर कोई भी ब पूशा जा रहा है वो लगबग दो साल पहले का कुश्चन इस बार पूछा गया है यानि आप देखेंगे 22-22 का भी कुश्चन पूछा गया है करेंट अफेर में तो एक दायरा बहुत लंबा है बहुत सारी चीज़ें कोसित ना करें कम सकम जो ट्रजिशनल चीज़ें उस चार पांच एपिसोड है इसके बाद पांच एपिसोड होगा 2016 का तो चार एपिसोड पूरा हो जाएगा आपको मारे टेलिग्राम चैनल वाट्सप पेज़ पर मिलेगी आंस आप स्कैन कर सकते हैं यह देखते हैं यूपीसी प्रिलियंस 2015 में पहला कुश्चन एको सिस्टम की परिभास से पूछा गया है कि सबसे अच्छा वर्ण इन चारों उप्सन में से कौन करता है कि आप सबसे पहली एको सिस्टम के बारे में आपको पता होना चाहिए वैसे कमेंट बॉक्स में इसका एंसर कमेंट कीजिए तब तक आपको सिस्टम समझा देते हैं इको बनता है इको सिस्टम का होता है कि कै एको सिस्टम कहते है इसमें जो सबसे अछा वर्ण कर रहा है इसमें दिखेंगे से जीव का question इएक समधाय तो इस प्रकार आपको ध्यान रखने हैं कि बेसिक परिभासा बेसिक चीजे भी आपके काम आ सकते हैं इसमें पूछा है वर्ड वा लाइफ इंटरनेशनल लामक संगठन में निम लिखित में कौन सा कतन सही है अब देखिए जो वर्टमान में अगर 2023 की बात करें 2023 में जो एक्जाम में अगर उसमें ये कुशन पुछे रहता है हलाकि 2023 की एक्जाम में ऐसे भी उप्सन दिया गए थे और ऐसे भी उप्सन दिया गए थे हलाकि देखते हैं क्या पूचा गया है वर्ड लाइव इंटरलेसनल के बारे में आपको सही कथन आपको बताना है और संरच्छड संगठनों का वैस्तिविक साजदारी है ऑप्सन दो जैवित्ता होट्सपर्ट की अधाड़ा इसी संगठन से उत्पन हुई आपको बताना है दोनों में से क्या सही है सबसे पहले आप देखते हैं वर्ड लाइव इंटरलेसनल के यह क्या है एंजियो है वैस्तिविक साजदारी है जो प्राक्तिक साधनों के उप्योग में स्थिर्टा के प्रत्य लोगों के साथ काम करते हुए पच्छियों और उनक सब्सक्राइब नॉर्मन मायर्स द्वारा 1988 में विक्षित किया गया था इसलिए ऑप्सन दो गलत है और लाइफ इंटरलेसनल की बात करें इसका उद्यस क्या है विसमें पक्षियों और अन जैवित्ता सरचड के लिए इसलिए उप्सन 3 सही है कहने का मतलब दोस्ते इसमें क्या सही है इसमें और तीन सही है याई इसमें सही सब्सक्राइब परत्मान एक्राइब देखेंगे तो 30िक इसमें सब्सक्राइब यानि एक और तीन सब्सक्राइब से भी आपको दिया रखना है ऐसे इसमें एक या पब्लिक लिम्टेड सरकारी कंपनी ओप्सन दो यह एक प्रॉंट बैंकिंग यानि एन्बी अपसी जो है कंपनी है ठीक है तो चलिए सबसे पहरे इर्डा के बारे हम देखते हैं इर्डा क्या है इर्डा नवीकरडी याई नवीन और नवीकरडी उर्जा मंत्राले के प्रसास्टिंग नियांतर के अधिन एक भारत सरकार करें के मेने रतने का एक कमपनी है ठीक है इसके सब्सक्राइब में जो है नवीकरडी उर्जा छेज के विकास के लिए जो है एक नवी अपसी के तौर पर की गए थी तो इस प्रकार आगर आप देखेंगे इसमें कौन सॉप्शन सही हो जाएगा यह बताईए कमेंट बॉक्स में इसका एंसर बताईए इसमें देखेंगे एक और दो दो सही हो जाएगा इसमें ऑप्शन सी सही है वैसे स्टॉप्शन के कॉर्डिंग ऑप्शन बीस है अब मिनी रत्न की बात हुई तो आप देखेंगे जो सेंटरल लेवल कि आप पॉब्लिस सेक्टर की जो इंटरप्राइज होती है उसका क्लासिफिकेशन किया आता है महारतना नवरतना मिने रत्ना में तो इसके बारे में यहां पर डीटेल में दिया गया है आप बीडियों जो यहां प्रसकते आप स्कता है इससे आपसे पूछा जाए जैसे महारतनी कंपशन में कौन कंपणी सामिल है मिनी कंपण篠ील अंजी उसके क्राइटीरिया आपको जोड़ पढ़ लेजिए ताकि आप कुशन आए तो आप सॉल्व कर सकें लिखित में कौन सा राष्ट्री उध्यान तैरती हुई वनस्पत के साथ दल दल होने के कड़ आदती है जो समर्थन करती है अगर आपने इसके पहले घ्लास की होगी जोगर्फी की तो हमने यह सम पार्क हमने करवाए थे और यह कुशन पूछा गया और ऐसा दोस्तों पहली बार नहीं है कि विश्यस्ता के अदार पर कुशन पूछा जाए पूछेगा अब तो PCS में भी पूछने लगा है लेकिन आप देखेंगे तो मड़ीपुर में एक नेसल पार्क है केबुल लाम जाए ठीक है इसी कहान रहा है इसके बारे में बात कर रहा है तो इसका ऑप्सन हो जाएगा और अगर बात करते Mitra बहां मिलें घुक्त घ्योर स्टिपली पाल नेस्नल पार्क पार्क तर इसihi वेस्ट बेंगा नेफ यृ मैं राया है और घ्यक्र में आपको ध्यान रखना है तो तो आसम में आपको यहाँ पर नमेरी निशनल पार्क आपको लोकेस्टन ध्यान रखना है असम में इस्तित है इस तीए बहुत इस साल बहुत ज़ादा नीजमे था ठीक है और यहां कामेग रीबर बैटी है ठीक है और यह फेमस है गोल्डन मैसीर के लिए इस परकार कुछ न को सिल्तानपौर्ट नेशनल पार्क राष्टें यह वह थाता है एक क्यों कि आपको रहस्थान मिलेगा ठीक है कि अब हर्याना में आप आएगे हर्याना में आपको सुल्तार्बट नैसनल पार्क और सबसे धाल्ग प्रदेश में है डार्डा आप देखेंगे सिर्डभ लददाइक में 지оки है रियान किसे कहते हैं यानि एक आई स्थान जहां उन्संदान सिच्चा के उद्धिस्यों के लिए विबिन फूल पोधे लगाया जाते हैं प्रत्रश्चत की राष्ट्रों के जानवरों को पकड़ना मारना उनका सिकार करना सक्त वर्जित हो अब यहां पर जो रेड में लिखा है इसको आपको दियान रखना है राष्ट्रों दियान आतरधिक प्रतिबंदित छेत्र होता है जो सभी लोगों के लिए खूले नहीं होते हैं जबकि आप देखेंगे वाइल लाइफ के बात के राष्ट्रों के तोलना में कब इसमें पूछा गया है उनको उनके निवास अस्थान पर प्राक्तिक निवास स्थान पर सब्सक्राइब करना जिसे बटलिकल गार्डेन अक्वरेम हो गया ठीक है तो यह आते हैं एक से टू कंजर्वेशन यह सब चीजे भी आपको ध्यान रखने हैं इस्टूचन की बात क इसके बारे में जो है इसमें पूछा गया है कौन से कतन सही है और साइट सरकारों के बीच एक अंतर राष्टी समझ होता ऑप्सन दो ध्यान रखिएगा पढ़िए के ध्यान से आयो सीन प्राक्तिक प्रयावड के बहतर धंग से प्रतबंदित करने के लिए दुनिया भर मे हजारों छेतरी परियोजना चलाता है उप्सन थी साइट्स उन राज्यों पर कानूनी रूप से बादिकारी जो इन में सामिल हुए लेकिन यह कन्वेंसर राष्टी कानूनों की जगा नहीं लेता है ठीक है राज्य मतलब यहां पर देश समझेगा जो इस पे साइन की है ठ तो इसमें क्या हो जाएगा और इसमें बी नए परटन के हिसाब से अलाकि हम लोग आयोसीन के बारे में देख लेते हैं इसका मुख्याल है कहां सुट्जर लेंड ग्लांड में इस्तित है रड़िट जारिज करता है इसके लाव देखेंगे तो आयोसीन का जन्म कैसे होता ह बहुत सारी चीजों पर इसका चर्चा की है हमने कई सारे लेक्चर में आपको उसको बताया है कि यसे सबसे पहले स्टॉकम कर्वेंशन होता है पांच से छोला सोला जन्म में उसके परडाम सुर्व आप देखेंगे यूनेप का जन्म होता है ठीक है 1972 में और 1972 तक परेवड और मंतराले के स्थाफना की गई यानि कहने का मतलब स्टॉकम कर्वेंशन को यह परेवड यू की सुरात माना जाता है यह चीज़े आपको ध्यान रखने है इसके बाद देखेंगे तो फिर यह क्रोनलोजी दी गई है कैसे क्योंनिप का जन्म होने के बाद और च साइन करते हैं और 21 मास 1994 को लागू होता है उसके बाद कॉप की बैठक चालू होती है और इसमें एक इंपोर्टेंट कॉप है क्योटो प्रोटोकॉल जो जापान में होता कॉप 3 में यह बाद धिकारी समझाता है जो ग्रीन हाउस पर जो है रोक लगाता है यह कुछ चीजे में क्लास्गों में हुई थी कॉप 28 हुया युए में कॉप 27 दिखेंगे इजब्ट मुवा था कॉप 29 होने वाला है अजर वेजन बाकू में 2014 के बारे में दोस्तों यहां पर दिया गया है साइट के बारे में आपको देख लेना है साइट से सरकारों के अंतराश्य समझाता कि साइट पर जो पार्टियां साइन किये हैं वो कान रूप से बाद्यकारी यह चीज़े भी आपको ध्यान रखना है इसकी कुछ NX सूचियां है NX 1 में क्या दिया गया है इसको पढ़ लेना है NX 2 में क्या है NX 3 में क्या है तो कुछ चीजों की छूड़ दी गई है ठीक ह सेंगेत कोलंबे में 2019 में जो है wildlife conference हुई थी यह चीज़े आपको ध्यान रखनी है कि लोकेशन वाइच कभी कभी कुछ दे आता है कि आप दिखेंगे कॉप 29 कॉप 19 हुआ था 2022 में पानामा में पानामा सिटी में साइट की बैठा कोई थी यह चीज़े आपको ध्यान रखनी है अब देखिए 2023 में कुष्चन पूछा गया है कि यहान से बढ़िएगा कि आयो सीन के संबंदित है कि के इसमें पूछा संक्रामक जीव जाती इस विस्यसग समों जो वैस्विक संक्रामक जीव जात डेटाबेस विक्सित करता है निम लिखित में किस एक संगटन संबंद कि दिया है और यूनिड दिया है कि एसमें लिखेंगे ओसे यहा रटी को हPeं यह देकrementने चीशे और इसमें देख सकते हैं और यूनिप के तत्वधान में बहुत सारी चीज़े होती है जैसे जाविवित्ता पर कन्वेंशन होता है सीएमेस का कन्वेंशन होता है ओजोन परत यहां पर आपको ध्यान रखना है अगर पीसेस दे रहे हैं तो आपके लिए बहुत जादे इंपोर्टेंट है इस के लिए के लिए वियना कर्णेशन होता है न कंवेंशन होता है अतर राष्टी रासान के लिए जोर्ट और यूड गया जाता है आपको ध्यान रखना है और हर साल पांच जोन को जो है यूनिप के तत्वादान में मनाया जाता है यह चीज़े भी आपको ध्यान फर्स्ट के तहत इसको तुरच्छा दी गई है तो आपको बताना है कौन सा जो है इसमें सही है तो आप देखेंगे डुड़ोंग की बात करें तो डुड़ोंग कह लेजिए या डुगोंग कह लेजिए का सी काव भी कहते हैं यह साकाहरी अस्तंधारी एक मात मौजूदा प् आपको मिल जाएगा और यहां पर देखेंगे के रेड लिस्ट में सामिल है वाइल अप प्रोटक्शन एक 1972 के परस्ट केता है तो इसे आपको ध्यानक नहीं है तो इसमें देखेंगे इसमें लिखा है भारत के संपूर तट पर पाया जाता है जबकि आप देखेंगे किसी से कुछन पुछा गया वाइल लाप प्रोटेक्शन एक्ट से किसी पौधे के विशिष्ट जादिको वन ने उस रच्छा अधनियम तो ने सो बातर के स्ट्यूल और में रखा जाए तिसका तात्पर क्या है जान रखेंगे दोस्तों 2020 में कुछ तो कुछ एक्ट जो इ ऐसे पौधिक खेती के लिए कोई भी परिस्थित नहीं हो सकती है या एक अनुवान सीखता रूपांदरी फसली पौधा ऑप्शन डी या एक ऐसा पौधा आक्रामक होता है जो परतंत के लिए हानिकारक होता है वो स्टूल फोर्थ में सामिल है तो इसमें ऑप्शन ए सही ह करने का एक कानुनी धाचा प्रतान करता है यह आपके एक्जाम करीब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यह लाइन क्योंकि पूछ लेगा क्या वाइलाफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 सिर्फ जानवरों या जीव के ट्रेड को नियंत्रित करता है या उनके सरच्षट करता ह अध्यान रखना जंगली जानवर हो झाए उनके आवास हो जाए पौधे उत्ताफ हो जाए उनको रेगृूर्येसन करता है तहीक में Wars कि लिखा गया कि राज परहेवड की रच्छा सुधार के लिए देशितार के आप diabetes किया की प्रयाज करें तो वहीं समीदान के अनुच्छ द क्याओन एजी में दीखेंगे तो वनों और मद्र Deshalb करने प्रत्ययक नागरी को अंप यह कुछ चीजे हैं आपको ध्यान रखनी है वहीं आप देखेंगे बैल वेस में समधान संसोद्रों निसे चीहतर द्वारा दो है देखेंगे वन और वन जीओं से पच्चियों का सरच्षड राज्य सूची समर्ति सूची में अस्तांतित कर दिये गए तो यह दोस्तों इसम समिल प्रजातियों को पूरे भारत में सिकार करना प्रजबंदित है सिवाए ऐसी स्थित जब वे मानव जीवन के लिए खत्रा हो और ऐसी बीमारी से पीडित हो जिन्सका ठीक होना संभव नहीं है यही सेम उप्सन उठाके जो है यूपी अस्ती के पीटे में पूछ लिया इसमें जो इंपोर्टेंट वह आम आपको बता दे रहें इसमें देखेंगे तो जो संरचित जीव हैं उनको आपको ध्यान रखना है यानि इसमें प्रत्वंद्य सिकार वाले संरचित प्रजातियां सामिए हैं लेकिन किसी वी उलंगन के लिए दंडे पहली दो अंसूचि वरतमान की बात करें तो मरतमान में आप देखेंगे इस शिडूल हो गया वरतमान में संसोधन भी हो चुके हैं इसी अक्ट के तहट आप देखेंगे तो राश्टी वन्रजीव बोर्ड बना है राजव बनी जिव बना है केंद्री चैविक यान यह चुडिया प्रादिकर की गई है और देखेंगे इसी एक के अंतरगत आप देखेंगे तो नेशनल टाइगर कंजरवेशन अथर्टी के स्थापना की गई 2005 में जिसके अध्यच की परयोड मंत्री होते हैं और राजिका परयोड मंत्री इसका उपाध्यच होता है और केंसरकार एंटी सिपारिस पर किसी छेद को बाग अभ्याड गोसित कर सकता है यह आपके लिए यह लाइन इंपोटेंट हो जाती है यहां से आपको अंडरलाइन कर ले हैं और इसी एक्ट के अंतर रिजर्ब और समधाइक रिजर्ब टाइगर रिजर्ब यह सब भी आपको ध्यान रखना है इ इसमें आप देखेंगे आप रात के लिए दंड और जुन्माने का असासकत किया गया फिर आप देखेंगे एक बार फिर संसोधन होता है इसके बाद 2022 में संसोधन होता जो लेटेस संजोधन था इसमें सनथ्षित प्रजात्यों को बढ़ाने के लिए और साइट को लाउग कर दी गई है तो यह चीज़े आपको ध्यान रखना है इस अधनियम के तहत आप देखेंगे धार्मी को किसी अनुद्यस के लिए हाथियों के प्यों की अनुमत देता है तो यह लाइन आप को ध्यान रखना है कि अब देखें कुछ वाड़ाब प्रोटेक्शन एड के तार पूछा है 2015 में कौन सा भारत का राष्टी जली जीव है तो सब को पता है कि एक फ्रेस्वाटर में रहने वाली जीव है तो यह क्या है भारत का राष्टी जली में से कौन सा ओजोन चाहिकारी पदार्तों के उपयोग को नियंत्रित करने वाला और चड़बत तरीके से बंद करने को मुद्ध्य से जुड़ा हुआ आप देखेंगे तो अभी हमें ने बताया कि यहां पर देखेंगे तो यह अनुवांसिक संसाधनों के लाप से साधा करने के बारे में है ठीके वहीं आप देखें मॉन्ट्रियाट प्रोटकॉल यह ओजोन डिप्लेशन से संब्दित है ठीके और और उजोन पर करते हैं इसमें कुछन नम्बर 9 देखी का है क्लामेट से संब्द में कुछ कतान दिये गया है उसमें आपको सही उत्तर बताना ओप्शन एक इसका उध्यष जलवाय परवरतन का मुकाबला करने के लिए विकासिल देशों को अन्कूल और समन प्रथाव में सहायता करना यानि एड़ाप्टेशन मिटिगेशन यानि जलवाय प्रतंग के प्रभाव को कम करना और भुष में ऐसे प्रभाव जलवाय पर नपड़े नुक्सान करें उसके लिए पॉल्सी बना सबसे पहली बात करें तो इसकी अस्थापना आप देखेंगे इसका उद्धेश ही है कि आप जो जलवाय पर वद्धन समनित जो विकास सिल्देश है जिनके पास रिसोर्स नहीं है उनको रिसोर्स उपलप्त करवाना और इसका मैनेजमेंट फंड का मैनेजमेंट यूएन इसका मैं परवार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार् यहां पर उसके बारे में दिया गया है तो यह चीज़े आपको देख लेनी है यहां पर देखें कोपन हेगन में समझ होता होता है कॉप 15 में 2009 में इसी में ग्रीट क्लाइमेट फंड की अधारा आती है ठीक है और इसी में आप देखेंगे तो यहां पर CBDR अपनाया गया यानि की कॉमन बट डिफ्रेंट रिस्पॉंसबल्टी एंड रिस्पेक्टिव के बारे बात की गई है और बहुत सारी चीज़ें इसमें दी गए हैं जैसे आप देखेंगे तो क्योटो प्रोटकॉल करना समंद विस्तित नियम बनते हैं इसे में आप देखेंगे CBDR के अधारा आ आएंगे तो UNCCD के बाद दिया गया है इन्वार्मेंट फैसल्टी के बारे में दिया गया है इन सब चीजों को आपको रिवीजन कर लेना है इसके बारे हम लोग चर्चा करते हैं यहां पर दिखेंगे क्या लिए क्या लिए बायो कारवन फंड पहल का प्रबंदन किसके द है जो आप दिखेंगे डोनर सरकारोदारत समर्तित है और इसका क्या करता है मैरेजमेंट करता है यानि पूछा है जेन्टिक इंजिनरी मुल्यांकन समीट किसके अंतरगत किया गया था उप्सन एक खाज सुरच्छा मानक अधनियम 26 अप्सन भी बस्तु और भगवली संकेत अब दिखेंगे जेन्टिक इंजिरिंग मुल्यांकन समीट की तो स्थापना गठन किया गया था वह इंवार्मेंट प्रोटेक्ष्ट्ट्ट्ट्ट्ट्स के तहत किया तो इसका नूडल मंत्रारे परेवड बन मंत्राले है इसका मुख्यकार और देविक उत्पात के लिए खतरनाक और पुना सायोजक बड़े पैमाने पर विव्यों करने से समध्वीडियो को मंजूरी तो इस प्रकार इसको जान रखना है नेक्स्ट कुशन की बात के द्वारा 15 में देखिए सीधे से कुशन पूझा गया है भारतिक विशेज छेत्र में अस्थानी लोगों के ज कि इसमें कुशन पूछा गया इसको ध्यान से पढ़िया कैसे पूछा है वन कार्बन साजयधारी सुब्धा यानि फॉर्स्ट कार्बन पार्टनर्सी फैसल्टी के बारे में पूझा अप्सन यह सरकारों ब्यवसायों नागरिक समास्वदेसी लोगों की बैस्विक करने के लिए और इडी प्लस यानि इसका फुलफार्म है यहां पर इंगलिम्स देखिए डिड्यूसिंग इमिशियन फॉर्म की फॉरस्टेशन एंड फॉरस्टेशन प्लस के बारे में प्रयासों में सहायता करता आपको सही उत्तर आपको बता है इसका एंस्वर्ट दीज समाज स्वदेशी लोग का एक अकेला सही ओगा विकासिल देशों में वन निरवड़ी कर वन सरचण और कार्बन के अस्थाई प्रबंदन सरचण को कम करने पर केंदित है जो 2018 में लागू होता है या अपनी ततपरता भविस्क प्रणाड़ियों के बारे में जागुर्टत क्याने का मतलब फुल मिलाकर इसमें जो अंसर सही हो रहा है इसमें हो रहा है तीन और एक यानि ऑप्सन सी तुक है जहां पर उसके बारे मोर्व चीजे दी गई हैं जैसे प्रमुख बिंदु क्या है यानि रिडी प्लस कर कार्वड़्यों क्या निर्वड़ी कर वन पनी कर माध्यम से कारवड़ में कमी लाना कारे करम क्या क्या चल रहे हैं कहीं आप सुनते होंगे एक RED प्लस होता है एक UNRED तो एक UNFCC द्वारा चलता है और तो अन के पहुँच के लिए आप देखेंगे विनाइटिन नेशन का आरेडी प्लस जो होता है वो कैपेबिल्टी जो है कैप्सटी जो है बेल्डिंग करता है ठीक है ताकि उनको वो क्यों सीसी द्वारा जो आरेडी प्लस का रिक्रम चला रहा है उस पर क्वालिफाई हो सके और फं